चलिए प्रश्न संख्या 11 से 13 को देखें। निम्न आयत चित्र आरेख एक कॉलेज में 50 प्रोफेसरों की आयु की श्रेणी दर्शाता है। इसमें आयु की श्रेणी दी गई है 25 से 30, दो प्रोफेसर हैं। उसी प्रकार 30 से 35 के बीच चार प्रोफेसर हैं और आगे भी इसी तरह दिखाया गया है। तो प्रश्न संख्या 11 को देखें, उन प्रोफेसरों की संख्या ज्ञात कीजिए जिनकी आयु 50 वर्ष से ज़्यादा नहीं है। ठीक है, तो इसमें हम 50 वर्ष तक के प्रोफेसर की संख्या को जोड़ेंगे। तो ऐसा करने के बजाय क्यों ना हम वैसे प्रोफेसर की संख्या ज्ञात कर लें जो 50 वर्ष से ज़्यादा है और कुल प्रोफेसरों की संख्या में उसे घटा दिया जाए। ठीक है, तो कुल प्रोफेसर 50 हैं और 50 से ज़्यादा वाले प्रोफेसर 8 प्लस तीन ग्यारह प्लस एक बारह, तो 50 माइनस बारह जो कि 38 होगा। तो 38 प्रोफेसर ऐसे हैं जिनकी आयु 50 वर्ष या 50 वर्ष से कम है। तो हमारा आंसर 38 है जो कि विकल्प सी में दिया गया है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, 45 से 55 आयु समूह में प्रोफेसरों की संख्या कुल प्रोफेसरों की संख्या का कितना प्रतिशत है? तो 45 से 55 के बीच हमारे पास कितने प्रोफेसर हैं? यहाँ 16 है और यहाँ पे 8 हैं। तो 45 से 55 के बीच कुल 16 प्लस 8 24 प्रोफेसर हैं और कुल प्रोफेसर हमारे पास 50 हैं। तो 24 50 का कितना प्रतिशत हो जाएगा? 48 प्रतिशत। इसलिए हमारा आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, वह आयु समूह कौन सा है जिसमें प्रोफेसरों की संख्या सबसे कम है? तो ये दिए गए ग्राफ से बिल्कुल क्लियर है कि इस आयु समूह में प्रोफेसरों की संख्या सबसे कम है, मतलब 60 से पैंसठ आयु समूह में प्रोफेसरों की संख्या सबसे कम है। तो हमारा आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा।